हेलो दोस्तों कैसे हैं आप दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको किसी देश की सेर कराने नहीं ले जा रहा बल्कि आपको कुछ ऐसी जगहों के बारे में बताने वाला हूँ जो पहले कभी आबाद थी लेकिन आज पुरी तरह से लावारिस पढ़ी हुई है दोस्तों इन जगहों पर पहले कभी इनसान रहा करते थे लेकिन किसी मजबूरी और कारन वस लोगों को इन जगहों को छोड़कर जाना पड़ा और आज ये सहर पुरी तरह वीरान और लावारिस है और अगर आप adventure प्रेमी हैं तो आप इन जगों को देखने के लिए अपनी एक trip plan भी कर सकते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के 10 ऐसे सहरों के बारे में बताने वाला हूँ जो पुरी तरह से लवारिस पड़ी हुई हैं जहां आज भी वहां रहने वाले लोगों की चीजें उसी हालत में पड़ी हुई हैं जिस हालत में वो छोड़ कर गए थे और दुबारा कभी लोट कर नहीं आएं तो दोस्तों चलिए जल्दी से इस वीडियो को सुरू करते हैं हो सकता है कि ये वीडियो थोड़ी लंबी हो गई हो लेकिन येकिन मानिये ये वीडियो आपके लिए काफी मज़ेदार होने वाली है तो चलिए जानते हैं दुनिया के 10 सबसे वीरान और लवारिस सहरों के ब पड़ा है साथी इस गाउं में बने घरों पर अब घास पूस पेड़ पोधे और काई ने कपजा कर लिया है यह चोटा सा आइलेंड पहले मच्वारों का घर हुआ करता था और इस गाउं में लगबग 2000 लोग अपने पुरे पईवार के सांथ रहा करते थे इस गाउं में तकरीबन 600 के आसपास घर मौजूद हैं जो आज पूरी तरह खंडर हो चुके हैं एक वक्त था जब यहां रहने वाले लोग यहां के मचली बिजनेस से अच्छा खासा पैसा कमाते थे लेकिन धिरे धिरे यहां का बिजनेस डाउन होता गया और कमाई कम होने लगी सांथी आइलेंड मुख्य सहरों और आबादी वाले जगहों से काफी दूर था सांथी पानी की उपर बने होने की वजह से यहां रहने वाले लोगों को जरूरी सुविधाय भी नहीं मिल पाती थी सांथी यहां के बच्चों के लिए अच्छी एजुकेशन की भी कोई विवस्था नहीं थी इन्हीं संब कारणों की वजह से यहां रहने वाले लोग इस आईलेंड और इस गाऊं को सं 1990 में छोड़ कर जाने लगे, सं 1994 तक यह रहने वाले लगभग सारे लोग इस जगह को छोड़ कर जा चुके थे, सिर्फ कुछ गिने चुने लोग ही इस गाऊं को धक लिया है और आज यहां गाउं एक ट्विस्ट पेस बन चुका है बहुत सारे ट्विस्ट इस गाउं को देखने आते हैं इन घरों के अंदर देखने से आज भी यहां रहने वाले लोगों की फरनिचर और घरेलू समान आसानी से देखने को मिल जाएंगे और डो सिटी मंग कहते हैं और ऐसा इसलिए क्योंकि इस सहर में ना के बराबर लोग रहते हैं इस सहर के सड़कों पर आपको गिने चुने लोग ही नजर आएंगे इस सहर में आने के बाद आपको ऐसा लगेगा मानो आप भूतों के सहर में आ गए हो जहां आपके अलावा कोई भी नहीं है य लेकिन यहां लगने वाले ज़्यादा टेक्स की वजह से यहां बने घर और फ्लैट्स में से सिर्फ 2% घर ही बिके और बाकी बचे घर और फ्लैट्स आज भी अपने मालिक के इंतजार में खंडर और जरजर हो रहे हैं। आज यह सहर पूरी तरह से विरान है और दिन बदिन इसकी हालत खराब होती जा रही है। विला एपेक्वेन अर्जेंटीना दोस्तों विला एपेक्वेन एक समूदर में डुबा हुआ सहर है जो कुछ सालों पहले ही समूदर से बाहर आया है और जिसकी नियूज सोसल मिडिया पर काफी ज़्यादा वारल भी हुई थी। और देखते ही देखते ये सहर पूरी तरह से उस पानी में डूब गया और दुनिया की नक्से से गयाव हो गया। लेकिन कैसे कुदरत ने एक ही जटके में इस सहर को आबास से बरबात कर दिया। सन 2009 में जब इस सहर का मलवा पानी से बाहर आया तब दुनिया भर के फोटोग्राफर इस जगह की तस्वीर लेने अर्जेंटीना पहुचे। और तब दुनिया वालों को इस डुबे हुए भूतिया सहर के बारे में पता चला। बुर्ज अलबाबास तुर्की ये लावारिस सहर तुर्की की राजधानी अंकारा और इंस्तांबुल के बीच में मौजूद है। यहां पर 500 से भी ज़्यादा घर बने हुए हैं और सारे घरों की डिजाइन डिजनी लेंड के थीम पर बनाई गई है। ये सारे घर तुर्की के बुर्ज अलबाबास कमपनी ने बनवाई हैं लेकिन इतने खुबसूरत घरों में कोई भी नहीं रहता। इन घरों को यहां आने वाले अमिर टुरिस्टों को धियान में रखकर बनाया गया था। ताकि यहां आने वाले अमीर टुरिस्ट इन महल नुमा घरों में अपनी छुटियां एंजुआई कर सकें यह घर बाहर से जितने खुबसूरत हैं अंदर से उससे भी कहीं ज़्यादा लगजरी और खुबसूरत बनाए गए हैं इन घरों को बनाने का काम सन 2014 में सुरू किया गया था इस प्रोजेक्ट के अंतरगत यहां 700 से भी ज़्यादा घर बनाने थे लेकिन सन 2018 में इसे बनाने वाली कमपनी दिवालिया हो गई और इसका कंट्रक्शन रोकना पड़ा तब तक इस जगह पर 500 से भी ज़्यादा घर बनाए जा चुके थे जिसमें 14 करोड रुपए खर्च किये जा चुके थे ज़द कमपनी दिवालिया होई तो यहां काम करने वाले लोगों ने इन घरों को उसी हालत में छोड़ दिया जिस हालत तक यह बन चुकी थी आज भी इन घरों में जाकने पर आपको यहां काम करने वाले कारपेंटर्स और लेबर्स के समान और टूल्स असानी से देखने को मिल जाएंगे इन्हें देखकर ऐसा लगता है कि यहां काम करने वाले लोग अचानक से ही यहां काम छोड़कर चले गए और आज भी यह पुरा का पुरा सहर लवारिस और विरान पड़ा हुआ है हासिमा आइलेंड जापान यह आइलेंड नागासा की सहर से 15 किलोमीटर दूर साउथ में मौझूद है इस सहर को यहां रहने वाले लोग काफी पहले छोड़कर जा चुके है यह आइलेंड नागासा की में मौझूद 500 खाली आइलेंड मेंसे एक है यहां आइलेंड पिछले 40 सालों से खाली और लावारी सालात में पड़ा हुआ है वीडियो में आप देखी सकते हैं कि यहां बने घर कितने बहतरिन हुआ करते थे फिर भी ऐसी क्या वज़ा थी कि लोगों ने इस जगा को छोड़ दिया वेल गाइज यहां रहने वाले लोगों ने इस जगा को इसलिए छोड़ दिया क्योंकि यहां से निकलने वाला कोला काफी कम हो चुका था और यहां रहने वाले लोगों को इससे कोई फायदा नहीं मिल रहा था यहां रहने वाले लोगों की कमाई का जरिया था यहां निकलने वाला कोला जो की अब खत्म हो चुका था इसलिए यहां के लोग बेहतर जिंदगी की तलास में इस जगा को छोड़कर चले गए और वापस लोटकर कभी नहीं आए आज यहां आपको खाली बिल्डिंग्स ही दिखेंगे जो पुरी तरह खंडर हो चुके हैं और जिन पर जानवरों और पक्षियों का कबजा है फोर्ड लेंडिया सिटी ब्राजिल फोर्ड लेंडिया सिटी दुनिया की जाने मानी कार कमपनी फोर्ड मोटर के मालिक हेंरी फोर्ड का एक ड्रिम प्रोजेक्ट था हेंरी फोर्ड ने इस सहर को एमेजोनिया जंगल के बीच में बसाने की कोसिस की थी दरसल इस सहर को बसाने की पीछे हेंरी फोर्ड का एक खास मकसद था और वो मकसद था इन जंगलों में पाया जाने वाला रबर ट्री जिने हीदिया ब्रांजिलियंसिस कहा जाता है इन पेडों से लेटेक्स पैदा होते हैं जिन से रबर बनाई जाती है और इसी के चलते हेंर करने वाले करमचारियों के लिए रेसे डिंसेल हाउस, बच्चों के लिए स्कूल, मनोरंजन के लिए गोल्फ कोर्स, स्विमिंग पूल के साथ साथ कई ज़रूरी चीजे बनाने की प्लैनिंग भी कर ली थी लेकिन यहां के जंगलों से मिलने वाले रबर ट्री में अचानक बिमारी आ गई और वहां से रबर मिलना मुश्किल हो गया, साथ ही यहां काम करने वाले अमरिकन्स और ब्राजिलियन लोगों के बीच आपस में तालमेल नहीं होने की वज़े से यहां आए दिन विवाद होता था, और इसी वज़े से हेंरी फोर्ट को यह प्रोजेक्ट ब इस सहर का नाम पिरामेडेन, इस सहर के पास मौझूद पिरामीड अकार के पहाड़ों की वज़े से रखा गया, आपकी जनकारी के लिए बता दें कि इस सहर में इंसानी जोरत की हर चीज बनाई गई है, हॉस्पिटल, मुवी ठीयेटर, प्लेग्राउंड, स्कूल्स, होट इस सहर में रहने वाले लोगों के लिए बनाए गए थे, लेकिन आज इस खुपस्वा सहर में कोई नहीं रहता, यह सहर सन 2007 से पुरी तरह विरान और लावारिस पड़ा हुआ है, आज इस जगह पर इंसानों की आवाजाही बेहद ही कम हैं, साथ ही यहां आने वाले टुरि अब यहां आने पर आपको अकेले पन के अलावा यहां के लावारिस घरों में रहने वाले जानवरों और चुडियों की आवाजे सुनाई देंगी, और कहा जाता है कि आज यह पुरा का पुरा सहर पुरी तरह से भूतिया हो चुका है, वरोसा फामा गुस्ता साइप्रस, दोस्तों यह सहर साइप्रस के एक छोटे से देश में मौजूद है, साइप्रस एक आइलेंड कंट्री है जो मिडिल इस्ट और यूरोप के बीच में मौजूद है, साइप्रस के फामा गुस्ता में वरोसा नाम का एक सहर हुआ करता था, जो पिछले 40 सालों से लवारिस और बूतिया सहर बन चुका है, लेकिन ये सहर हमेशा से ऐसा नहीं था, एक वक्त था जब ये सहर दुनिया भर के अमीरों की छुट्टिया बिताने की सबसे सामदार और पसंददा जगहों में से एक हुआ करती थी, समुद्र किनारे बने इस सहर के आलिसान होटलों में कई हाल जब तरकी ने साइप्रस पर हमला करके इस जगह पर कज़ा कर लिया और इसे सील कर दिया, आज 46 साल से भी ज़्यादा वक्त हो गया, पर इस जगह पर समय जैसे उस दिन के बाद रुख गया, आज 46 साल से भी ज़्यादा वक्त हो गया, लेकिन ये सहर उसी हालत में आज भी पड़ा हुआ है आज भी यहां रहने वाले लोगों के समान उनके घरों में वैसे ही पड़े हुए हैं जिस हालत में वो छोड़ कर गए थे आज भी इन घरों में यहां रहने वाले ग्रीक लोगों की किमती चीजे उनके घरों में बिखरी पड़ी हैं आज भी इस जगह पर त आईवान के सावली सहर में मौझूद है और जैसा की नाम से ही पता चलता है कि ये सिटी यूएफो डिजैन में बनाई गई थी यहां के सारे घर यूएफो डिजैन के बने हुए हैं यहां डो डिजैन के घर बने हुए हैं एक उड़न खटोले जैसे डिजैन वाले और दूसर इसक्वायर डिजाइन वाले इसे बनाने वाले डेवलेपर्स ने इस सिटी का नाम सेंग जी यूएफो पोर्ट सिटी रखा था दोस्तों ये किन मानिये अगर ये सिटी आज अबाद होती तो यह एक बहदी खुबसूरत जगा होती लेकिन ऐसा नहीं हो पाया आज ये सिटी भूतिया सिटी के नाम से फेमास है और यहां आने पर आपको सिर्फ डर ही महसूस होगा दरसल इन यूएफो डिजाइन वाले घरों को अमरिकन मिलिटरी के लिए बनाया गया था ताकि वो अपना वेकेशन यहां आकर एंजुआए कर सकें लेकिन जब से इन गरों को बनाने का काम सुरू हुआ तब से यहां कुछ ऐसी घटनाय होने लगी जो भूतिया घटनाय होने का संकेत थी साथ ही इन गरों को बनाते समय कई लोगों की मौत हो गई थी इसके अलावा एक आदमी ने यहां सुसैड भी कर लिया इन सारी घटनाओं के बाद यहां काम करने वाले लोग इस जगह को स्रापित और भूतिया मानने लगे ऐसा भी कहा जाता है कि इस सैड पर खुदाई करने के दोरान 20 अजा से भी ज़्यादा डच सैनिकों के कंकाल निकाले गए साथी 1980 में इसे बनाने वाली कंपनी दिवालिया हो गई और तब से यह सहर उसी हालात में पड़ा हुआ है और आज भी यह सहर दुनिया के भूतिया सहरों में से एक है लेकिन अगर आपको एडवेंचर पसंद है तो आप इस जगह पर गुमने आ सकते हैं गोल्ड फिल्ड दोस्तों गोल्ड फिल्ड निवाड़ा में मौझूद एक ऐसा सहर है जो सोने की खुदाई के लिए बिश्वी सताब्दी का एक महत्वपूर्ण सहर था दरसल ये पूरा इलाका सोनी की खदानों से भरा हुआ था सन 1905 से 1945 तक इस जगह से उस समय की हिसाब से 10 करो डॉलर से भी ज़्यादा कीमत का सोना इन खदानों से निकाला गया था इस बास से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस जगह पर कितना ज़्यादा गोल्ड मिलता था कहा जाता है कि 1923 में इस जगह पर आग लगने की वज़े से यहां की 80% से भी ज़्यादा चिज़े जल गई थी लेकिन यहां आज भी कुछ चिज़े मौजूद हैं जो उस आग से बज़ गई थी आपकी जनकारी के लिए बता दें कि उस घटना के बाद ज़्यादा तर लोग इस जगह को छोड़ कर जा चुके हैं जबकि कुछ लोग आज भी इस सोने के सहर में रहते हैं इस सहर के ज़्यादा तर घर अब पुरी तरह खाली हैं जो यहां रहने वाले लोगों की हैं जो वापस लोट कर नहीं आएं लेकिन आज भी इस सहर और आजपास के छेतरों में सोने की खुदाई चालू है साथ ही यह जगह अब टूरिस प्लेस भी बन चुकी है कहा जाता है कि इस विरान सहर में मौझूद गोल्ड फिल्ड होटल में भूतों का साया है और इसी वज़ा से इस सहर को भूतिया सहर कहा जाता है सो दोस्तों अगर आपको एडवेंचर पसंद है और भूतों से आपको डर नहीं लगता तो आप इन सहरों में गुमने जा सकते हैं क्योंकि ऐसी जगहों में जाना हर किसी के बस की बात नहीं होती साथ ही मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और मेरी इस वीडियो को सेयर करना ना भूलें और साथे साथ मेरे चैनल को सस्क्राइब भी कर दें मैं आपके लिए इसी तरह की और भी मज़ेतार वीडियो लाता रहूँगा मैं आपसे फिर मिलूँगा तब तक के लिए अलविदा और अल्ला हाफीज and थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो